तो कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम लोग Hindi worksheet सॉल्व करेंगे। हमारा पाठ का नाम है आलू की सड़क। अगर आप लोगों ने आलू की सड़क पाठ नहीं पढ़ा है तो पहले प्लेलिस्ट में जाइए, class 1 Hindi Sarangi की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है कंप्लीट, उसमें जाके आप अपने चैप्टर पढ़िए। उसके बाद आप ये प्रश्नों के उत्तर बहुत ही आसानी से दे पाएंगे। आप अगर इससे प्रैक्टिस करते हैं तो जो आपके cycle test होते हैं उनमें आपको ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे और आपको आसानी से आप वो cycle test सॉल्व कर पाएंगे। चलिए, हमारा पहला प्रश्न है, आल निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। भालू कहाँ जा रहा था? बताइए। भालू, अगर आपने पाठ पढ़ा है अच्छे से तो आपको पता होगा भालू नानी के घर जा रहा था। तो हम लिखेंगे भालू। आप लोग अच्छी राइटिंग लिखिए, इसमें राइटिंग थोड़ी अच्छी नहीं आती है स्क्रीन पे। ओके, भालू नानी के घर जा रहा था। भालू के बोरे में छेद क्यों था? अच्छा बताइए, भालू के बोरे में छेद था ना, इससे आलू टपक रहे थे, तो क्यों छेद था? क्योंकि भालू ने उस पर सिलाई नहीं अच्छे से की थी। तो आप क्या करेंगे, क्योंकि भालू ने बोरे पर सिलाई अच्छे से लिख सकते हैं या ठीक से लिख सकते? ठीक से नहीं की थी। बंदर ने भालू के आलू कैसे पाए? बंदर ने भालू के आलू कैसे पाए? क्योंकि भालू क्यों आलू सड़क पर गिर गए थे। आलू सड़क पर गिर गए थे। अगला प्रश्न है हमारा, अगला प्रश्न है हमारा, भालू ने बंदर को क्यों नहीं बताया कि वह कहाँ जा रहा है? क्योंकि भालू को, क्योंकि भालू को क्यों नहीं बताया था? उसे जल्दी नानी के घर पहुंचना था। क्योंकि भालू को वो रुक जाता उससे बात करने के लिए तो उसे देर नहीं हो जाती। जैसे आप लोग खेलने जाते हैं, किसी से नहीं बोलते, क्योंकि भालू को जल्दी नानी के घर पहुंचना था। जल्दी नानी के घर पहुंचना था। अगला प्रश्न है, अगर बोरे में छेद नहीं होता तो कहानी में क्या होता? तो बंदर को आलू कभी नहीं मिल पाते। तो हम लिखेंगे तो बंदर को आलू भी नहीं मिल पाते और ये भी नहीं पता कर पाता कि भालू कहाँ जा रहा है। तो हम लिखेंगे तो बंदर को आलू कभी नहीं मिल पाते। अगला है प्रश्न हमारा, नीचे दिए गए शब्दों में ऊ लगाकर अब शब्द को दोबारा देखिए, हमें ऊ की मात्रा लगानी है। कौन से वाले ऊ की? बड़े ऊ की। जिसमें बड़े ऊ की आएगी वो हम बड़ा ऊ लगाएंगे, जिसमें छोटे ऊ की आएगी वो छोटे ऊ लगाएंगे। जैसे भाल, यहाँ लिखा है पहला भाल, तो हम इसमें लगाएंगे तो हो जाएगा भालू। भा में ला में मात्रा आएगी, भा में मात्रा नहीं आएगी, नहीं तो क्या हो जाएगा? भूल। भूल नहीं लिखना है हमें, क्या लिखना है? भालू। अब है तरबूज, तरबूज नहीं होता, तरबूज। झूला, झूला, झू झूला। अब अगला है हमारा आ फिर लू, तो ला पे मात्रा आएगी। सारज, सरज तो कुछ नहीं होता, सूरज होता है ना, तो सूरज। जून, जून, ये देखिए सब में बड़ी ऊ की मात्रा लगी है। अगला प्रश्न है हमारा, सही मिलान कीजिए। हमें कुछ वाक्य दिए हैं, हमें उसमें सही मिलान करना है। जैसे लिखा है भालू को अपनी नानी के घर जाना था, यही था ना पार्ट में, तो हम लिखेंगे भालू को अपने नानी के घर जाना था। रास्ते में पीपल के पेड़ पर क्या बैठा था? एक बंदर बैठा था, यह आएगा बंदर। रास्ते में तो क्या था? आलू पड़े थे। भालू आगे बढ़ता जाता, धप धप धप, उसके पैर की आवाज हो रही थी ना, पर बोरे में तो छेद था। ये हमारे सही मिलान है। आप चाहें तो इधर ये सब उत्तर लिख सकते, नहीं तो आपके लिए सिर्फ इतना मिलान करने को ही आएगा। ओके, चलिए अब बेटा चलते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर। ही आपको कुछ चीजें दी गई हैं, इसमें बोला गया है नीचे दी गई चीजों में से आलू से बनने वाली चीजों पर निशान सही लगाए। बताइए आलू से क्या क्या बनता है? ये है हमारे पकोड़े, आलू बड़े।
ये भी अंदर इसके आलू भरा जाता है तो हम इस पर टिक लगाएंगे। ये है ब्रेड, ब्रेड नहीं बनता आलू से, समोसे तो बनते इसके अंदर आलू भरे जाते। आहा, आगे है हमारा क्या है ये, ये क्या चीज है? अरे ये तो गाजर का हलवा है, इसमें तो आलू नहीं डलता। ये है आलू की टिक्की, इसमें तो डलता है आलू की चिप्स। अरे वाह, बहुत सारे आइटम है। मुंह में पानी आया देख के कि नहीं आया? मेरी भी आ गया। चलिए अगला है हमारा प्रश्न। अब इसमें पूछा गया है नीचे दिए गए शब्दों में से चुनकर समान लय वाले चार चार शब्द बनाएं। देखिए समान लय वाले ही होता है, जैसे भालू, कालू, मालू, कचालू, ऐसे होता है। तो भालू लिखा है तो इसमें देखिए ये रहा कालू, सालू, बालू, आलू, मिल गए। अब हम यही इसको लिखेंगे। इन्हें कहते हैं हम समान लय वाले शब्द। कालू, शालू, आलू, बालू। अब है बोला, झोला, ये रहा झोला, भोला, तो हो जाएगा भोला और भोला, अच्छा झोला, बोला। एक सेकेंड, हम ना इसमें से इनके भी शब्द छांट लेते हैं। जैसे मन का धन हो जाएगा, रन हो जाएगा, जन हो जाएगा, गन हो जाएगा इधर। अब जो शब्द बने वो इसमें आ जाएंगे, जैसे नीला, नीला, ताला, ताला। चलिए ये जो बचे वो इसमें आ गए। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। नीचे दिए गए वाक्यों में से सही वाक्य पर निशान लगाएं और गलत वाक्य पर गलत का निशान लगाना है। ऐसे सही पे सही, गलत पे गलत। चलिए देखते हैं कौन से वाक्य हैं हमारे। सड़क पर ध्यान से चलना चाहिए, सही बात है, अगर सड़क पे हम ध्यान से नहीं चलेंगे तो हमारा एक्सीडेंट हो सकता है। सड़क को दौड़कर पार करना चाहिए, बिल्कुल नहीं बेटा, हमें हमेशा धीरे धीरे सड़क को पार करना चाहिए। सड़क पर कभी भी खेलना नहीं चाहिए, हाँ सही बात है, कभी नहीं खेलना चाहिए। सड़क अपने बड़ों का हाथ पकड़कर ही सड़क पार करनी चाहिए, जी हाँ, अपने बड़ों का हाथ पकड़कर ही सड़क पार करनी चाहिए, नहीं तो एक्सीडेंट हो जाता है। सड़क पर कूड़ा करकट करकट फेंक देना चाहिए, नहीं भाई, सड़क पर कूड़ा करकट फेंकेंगे तो गंदी नहीं हो जाएगी सड़क, इसलिए ऐसा नहीं करना चाहिए। अगला प्रश्न है हमारा, नीचे दिए गए वर्ड को शब्द से जोड़कर नए शब्द बनाएं। चलिए भाई, ये वर्ड दिया है पू और हमें इनसे जोड़ के एक नया शब्द बनाना है। जैसे पू जा, तो हो गया हमारा पू जा, पू नम, पू नम, पू रख, पू रख, पूरी, पूरी, पूरण, पूरण। अब अगला है हमारा सुमन, सुमन, सुवास, सुजन, सुकार्य। इधर लिख देती हूँ मैं सुकार्य, सुलभ, यहाँ से सु और यहाँ से लब हो गया सुलभ। ये हो गए हमारे नए शब्द। ठीक है, अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। ओके, वर्कशीट हमारी ख़त्म हुई। अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अगर इससे भी ज़्यादा पसंद आए तो सुपर थैंक्स नीचे लिखा रहता है, अगर भेजना चाहें तो भेज सकते हैं। Bye bye.